पाकिस्तान में हुए आतंकी हमले में बच्चों की मौत के बाद एलहाबाद प्रसासन ने जिली की सभी प्रधानाचारियों को निर्देश दिया कि वो अपने स्कूल की सुरच्छा बढ़ाएं तो इसमें हम लोगों को भी सेंसिटिव होने की जरूरत है इसलिए हमारे जनपद इलहाबाद में शैकरो जो विद्याले हैं उनके टीचर को उनके प्रिंस्पल को और उनके मैनेजर को हम लोगों के द्वारा बुलाया गया है डीम साव और हमारे द्वारा और इनको यदि जरूरत होती है तो उसके बारे में इमरजनसी में स्कृलों को क्या करना चाहिए उसके बारे में इसकृलों की जानकारी हो इसके लावा स्कूल में CCTV लगवाएं, एकजिट और इंट्री के इनके पॉइंट को हम लोग देखेंगे, फायर सर्विस की एकुप्मेंट को चेक करेंगे, इस तरह की चीजों के बारे में इनको एक बेल लगाने के बारे में हम लोगों ने कहा है इमर्जनसी बेल लगाएं उसको हम लोग ठाने से जोड़ेंगे ताकि जवरत परने पर उसका हम लोग सदूप्यों कर सके हैं एससपी कारयाले में मीटिंग में हम लोगों को पेशावर में हुई धुरगटना के उपरा एक सुरक्षा के निर्देश दिये गए हैं कुछ प्रिकॉशन्स कहीं गए हैं कि किस तरह से हम अपने बच्चों को सुरक्षित रखें क्योंकि आज के विक्रत समाज में इस तरह की दुगटना प्रते दिन बढ़ती जा रही है तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि हम जो भी वाहन हमारे यहां विद्याले में बस त्वारा चाहे बच्चे आएं चाहे लोग लोकल अपने ड्राइवर्स को अपॉइंट करें उन सब के लाइसेंस चेक करना उनका परिवेश चेक करना कि वो किस माहौल से आएं उनकी पास एक्जिक्ट और निकास द्वार और प्रवेश द्वार दोनों पर हमाई सुरक्षा सेक्योर्टी गार्ड किस तरीके के हो जो भी हम सेक्योर्टी गार्ड लें वो एक पुक्ता एजिंसी के द्वारा लें रजिस्टर एजिंसी के द्वारा और जो गार्ड भी हो उनकी भी ह को निर्देश दिया तीसरी बात ये हैं मुख्य जो कि कभी भी आकस में दुर्गटना कभी कहके नहीं आती आकस में कगर कोई प्रहार होता है तो हमें एक ऐलर्ट आलाम लगाना होगा उस एलाम को हम आफिस में भी प्रिंस्पल आफिस में भी लगा सकते हैं या कहीं पे भी इसी जगे पर अप्रोच रखें उसको कि वो तुरंट तक्काल सब को सुनाई दे सकें और इसमें विशेश दौर पर होने बता है कि अगर हम अपने प्रिंस्पल आफिस में उसको पैर के पास लिए तो हम आसानी से उसको बजा सकते हैं क्योंकि प्रहार करने वाला या आक् अगर हम कॉलेज में अलाम लगाते हैं तो वो एसस्पी कारियाले से या से क्योर्टिक डेम कारियाले से उसको जोड़ा जाएगा तो हम जब अलाम बजाएंगे तो उसका निर्देश या उसकी सूचना हमें यहां पर एलिटनिस के लिए भी प्राप्त हो जाएगी तो यह ह आगन तो हमारे उस कैमरा में कैप्चर हो सके और उसकी भी मॉनिटिरिंग प्रिंस्पल आफिस से ही होनी चाहिए कि जिससे के हम आवा गवन को वहां से नियंतरत कर सके और देख सके कि कौन कौन आया साथे बचों से रिलेटेड है कि उनकी सुरक्षा के लिए बचे वाहन जो चला रहे हैं उनकी सुरक्षा के लिए कि वो हलमेट चरू यूज करें अपनी सिक्यूर्टी देखें उनके परिवेश में उनके गारजन से भी हम इस बात पर उबरू होकर उनको भी यह समझाने का प्रयास करें कि आप अगर संसादन उपलब्द करा रहे हैं तो उनके आवगमन के तो रफ्तार सहियत होनी चाहिए दूसरा वो निश्चे दे अपने लाइसेंस को अपने हलमेट को अवश्यूस पर